सभी को नमस्कार। मैं Vimal Kumar Yadav, assistant professor political science, government PG college, government PG college Behror के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हमारा चर्चा का जो टॉपिक है वो है power and functions of legislature, यानी विधानमंडल के कार्य एवं शक्तियाँ। ये जो टॉपिक है विधानमंडल के कार्य एवं शक्तियाँ, ये बीए सेकेंड ईयर और एमए फाइनल में जो पुस्तक चलती है भारतीय शासन एवं राजनीति, इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स, उसके सिलेबस का पार्ट तो है ही। इसके अलावा जो विद्यार्थी राजस्थान पुलिस, दिल्ली पुलिस, पटवारी, ग्राम सेवक, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी या आरपीएससी का कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, उन सब के लिए उपयोगी है। बैंकिंग, रेलवे वालों के लिए बहुत उपयोगी है, क्योंकि इससे क्वेश्चन कंपटीशन में कई बार आए हैं। तो आइए बात करते हैं विधानमंडल के कार्य एवं शक्तियों की। विधानमंडल की शक्तियाँ और कार्य। दरअसल जैसा कि हमने आपको बताया, भारत में एक संघात्मक व्यवस्था अपनाई गई है, जिसमें केंद्र राज्यों में शक्ति विभाजन किया गया है और केंद्र की तरह राज्यों में भी पार्लियामेंट्री सिस्टम को अपनाया गया है, जिसमें कानून निर्माण का कार्य करने के लिए विधानमंडल होते हैं। अब विधानमंडल राज्य की व्यवस्थापिका है और इन विधानमंडलों को कौन-कौन सी शक्तियाँ प्राप्त हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं विधायी शक्तियों की, लेजिस्लेटिव पावर्स की। दरअसल विधानमंडलों को उन सारे विषयों पर कानून बनाने का अधिकार है जो राज्य सूची के अंदर दिए गए हैं। ये समवर्ती सूची के विषयों पर भी कानून बना सकते हैं, लेकिन अगर किसी विषय पर संसद के द्वारा कानून बनाया गया है तो राज्य विधानमंडल समवर्ती सूची के उस विषय पर संसदीय कानून के विरुद्ध कानून नहीं बना सकते। यानी ये बात क्लियर है कि राज्य विधानमंडल राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने के लिए पूर्णतः स्वतंत्र है, वो समवर्ती सूची के विषयों पर भी कानून बना सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई कानून नहीं बना सकते जो संसदीय विधि के विरुद्ध हो। राज्य विधानमंडल की कानून निर्माण की शक्ति पर कुछ अन्य प्रतिबंध भी हैं, जैसे कुछ विधेयक ऐसे होते हैं जिनको राज्य विधानमंडल में प्रस्तावित करने से पहले राष्ट्रपति की अनुमति की आवश्यकता होती है। जैसे ऐसे विधेयक जिनका संबंध राज्य के भीतर या विभिन्न राज्यों के बीच व्यापार, वाणिज्य या आने जाने की स्वतंत्रता पर रोक लगाने से है। यानी अगर राज्य सरकार ऐसा कोई कानून बनाती है कि वह फलां राज्य के साथ व्यापार नहीं करेगी, वाणिज्य नहीं करेगी, आने जाने की स्वतंत्रता को बाधित करेगी, तो ऐसे कानूनों के लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता होती है। कुछ विधेयक ऐसे होते हैं कि यदि राज्य विधानमंडल द्वारा स्वीकृत हो जाएं तो राज्यपाल उन्हें राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए आरक्षित रखेगा। जब तक राष्ट्रपति उन्हें स्वीकृति नहीं दे दे तब तक ये कानून नहीं बन सकते। तो इस प्रकार के दो विधेयक होते हैं। पहला, संपत्ति के अनिवार्य अधिग्रहण से जुड़े हुए विधेयक, यानी प्रॉपर्टी का अनिवार्य अधिग्रहण किया जाना हो। दूसरा, समवर्ती सूची के विषय पर बना हुआ ऐसा कानून जो इस विषय पर संसद द्वारा निर्मित कानूनों के विरोध में हो। यानी राज्य ने कोई ऐसा कानून बना दिया जो समवर्ती की सूची के विषय पर संसद द्वारा निर्मित कानून के विरुद्ध हो, तो उन्हें राष्ट्रपति की अनुमति के लिए अवश्य आरक्षित रखा जाएगा।
अगर राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधि और संसद द्वारा निर्मित विधि में विरोध हो तो राष्ट्रपति की अनुमति से ही राज्य विधानमंडल की विधि लागू हो सकती है, अन्यथा वो शून्य हो जाती है। इसके अलावा यदि राज्यसभा राज्य सूची के किसी विषय के संदर्भ में दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे या दो तिहाई बहुमत से आज से है उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई, तो राष्ट्रहित में संसद उस विषय पर कानून बना सकती है। यानी राज्य सूची को राष्ट्र, राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित करना राज्यसभा का विशेषाधिकार है और राज्यसभा यदि प्रस्ताव पारित कर दे तो संसद उस पर कानून बना सकती है। इसके अलावा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत अगर राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता हो जाए और राष्ट्रपति शासन लागू हो जाए तो संसद उस राज्य की राज्य सूची के विषयों पर कानून निर्माण कर सकती है। इसके अलावा संसद अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौतों का पालन करने के लिए भी राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। ये दो सौ तिरपन में है। और इसके अतिरिक्त भी दो कुछ बातें हैं, जैसे दो या दो से अधिक राज्य अगर निवेदन करें कि उस उन राज्यों के संदर्भ में राज्य सूची के विषय पर संसद कानून बनाए तो अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत संसद वह कानून बना सकती है। इसके अलावा राज्य विधानमंडल की प्रशासनिक शक्तियाँ कौन-कौन सी हैं, एग्जीक्यूटिव पावर्स कौन-कौन सी हैं। जैसा कि आपको पता है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से राज्य में विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, यानी जब तक विधानसभा का विश्वास प्राप्त होता है तब तक राज्य सरकार अस्तित्व में रहती है। यदि विधानसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित हो जाए तो सरकार को इस्तीफा देना पड़ता है। इसके अतिरिक्त मंत्रिपरिषद पर नियंत्रण करने के लिए विधानमंडल के जो सदस्य हैं वो मंत्रिपरिषद के सदस्यों से बहुत सारे प्रश्न पूछ सकते हैं, पूरक प्रश्न पूछ सकते हैं, कार्य स्थगन प्रस्ताव ला सकते हैं, निंदा प्रस्ताव ला सकते हैं, कटौती प्रस्ताव ला सकते हैं, सरकार की नीति की आलोचना कर सकते हैं। तो इन सभी तरीकों से वो उसको नियंत्रित रख सकते हैं। ये कुछ क्वेश्चन आए हुए हैं कि विधान परिषद के पाँच बटा छः सदस्यों का निर्वाचन होता है, शेष एक बटा छः सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। कौन कौन से निर्वाचक मंडल इन निर्वाचन में भाग लेते हैं? तो एक तिहाई सदस्य विधानसभा सदस्यों द्वारा, एक तिहाई सदस्य स्थानीय निकायों द्वारा, एक बटा बारह सदस्य अध्यापकों के निर्वाचक मंडल द्वारा, एक बटा बारह सदस्य स्नातकों के निर्वाचक मंडल के द्वारा, एक बटा छः राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं। वित्तीय शक्तियाँ कौन कौन सी हैं? वित्तीय शक्तियों की बात करें तो विधानसभा को वित्त पर पूर्ण नियंत्रण होता है। जो राज्य का जो बजट होता है वो राज्यपाल की पूर्व अनुमति से ही वित्त मंत्री उसको विधानसभा में पेश करता है। कोई विधेयक वित्त विधेयक है, धन विधेयक है यानी इसको प्रमाणित करने का काम स्पीकर करता है। जो अनुदान की मांगे हैं वो भी राज्यपाल की पूर्व अनुमति से विधानसभा में पेश की जाती हैं और अनुदान की मांगों पर चर्चा होती है, उसके अंदर फिर विधानसभा ही उसको पारित करती है। अगर किसी राज्य में विधान परिषद है तो उसको धन विधेयक को विधान परिषद के पास भेजा जाता है, लेकिन विधान परिषद उसे केवल चौदह दिन अपने पास रख सकती है। विधान परिषद उसमें ऐसा संशोधन नहीं कर सकती जो विधानसभा को मंजूर नहीं हो।
तो बजट भी ये राज्यपाल इसके दोनों सदनों के समक्ष रखवाता है, जिसमें राज्य की संचित निधि पर भारित व्यय और अन्य व्यय जो उसके अंदर होते हैं। राज्य की संचित निधि पर भारित हुए विधानमंडल की स्वीकृति की आवश्यकता नहीं होती, ऐसे विधानसभा में मतदान के लिए नहीं रखे जाते, यद्यपि उस पर विधानसभा में चर्चा हो सकती है। अन्य व्यय के संबंध में विधानमंडल की स्वीकृति आवश्यक होती है। विधानसभा को इसमें के लिए अनुमति देने या नहीं देने या उसमें कमी करने का अधिकार होता है, किंतु उसमें किसी प्रकार की वृद्धि का अधिकार नहीं होता। राज्य की संचित निधि से कोई भी व्यय विधानसभा की अनुमति से ही किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। एक कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, विधानमंडल में चर्चा पर निर्बंधन रहता है। अनुच्छेद 211 के अनुसार उच्चतम न्यायालय या किसी उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश के अपने कर्तव्यों के निर्वहन में किए गए आचरण के विषय में राज्य विधानमंडल में कोई चर्चा नहीं होती। अनुच्छेद 121 के अनुसार उच्चतम न्यायालय या किसी उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश में अपने कर्तव्य के निर्वहन में किए गए आचरण के विषय में संसद में कोई चर्चा उस न्यायाधीश को हटाने की प्रार्थना पर वाले समावेदन को राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत करने के प्रस्ताव पर ही होगी, अन्यथा नहीं। यानी ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि न्यायाधीशों का जो आचरण होता है या उनके द्वारा कोई फैसला है उसकी चर्चा विधानसभा में नहीं की जा सकती, लेकिन यदि न्यायाधीश को हटाने का प्रस्ताव चल रहा हो संसद के अंदर तो उस समय उसके आचरण पर चर्चा की जा सकती है, वो भी संसद में। राज्य विधानमंडल को अनुच्छेद 205 के तहत अनुपूरक अनुदान, अतिरिक्त अनुदान, अधिक अनुदान, अनुच्छेद 206 के तहत लेखानुदान, प्रत्यानुदान या अपवानुदान भी राज्य की संचित निधि से व्यय कर की अनुमति देने का अधिकार है। इसके अलावा राज्य विधानसभा के सदस्य चुनाव में भी भाग लेते हैं। जैसे राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल होता है उसमें विधानसभा सदस्य भी होते हैं। कौन कौन चुनते हैं राष्ट्रपति को? संसद के दोनों सदन, राज्य विधानसभाओं तथा दिल्ली और पांडिचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ये राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। इसके अलावा विधानसभा के जो सदस्य हैं वो विधानसभा में बहुमत दल का जो नेता बनाया जाता है उसका चयन करते हैं। इसके अलावा विधान परिषद के एक तिहाई सदस्यों का चुनाव करते हैं। विधानसभा के अपने स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को चुनते हैं। तो ये सारी निर्वाचन की शक्तियाँ विधानमंडल की हैं। संविधान में संशोधन की शक्तियाँ भी हैं, क्योंकि कुछ संशोधन ऐसे होते हैं जो देश की संघात्मक व्यवस्था पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हों, उच्चतम या उच्च न्यायालय की शक्तियों में कमी या वृद्धि करने वाले विधेयक हों, तो ऐसे विधेयकों को संसद के द्वारा तो पास किया ही जाता है। संसद उन विधेयकों को अपनी कुल सदस्य संख्या के आधे से अधिक तथा उपस्थित और मतदान करने वाले दो तिहाई के बहुमत से पारित करती है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। इसके अलावा आधे राज्यों के विधानमंडलों की स्वीकृति भी आवश्यक होती है। कुछ अन्य शक्तियाँ और कार्य भी हैं। विधानसभा अपने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को पद से हटा सकती है, लेकिन ऐसा करने के लिए उसे चौदह दिन पहले सूचना देनी पड़ेगी और तात्कालिक समस्त सदस्यों के बहुमत से उसे हटाया जा सकता है। विधान परिषद भी सभापति और उपसभापति को हटा सकती है।
इसके अलावा राज्य विधानसभा कुल सदस्यों के बहुमत तथा उपस्थित और मतदान देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा प्रस्ताव पारित करके विधान परिषद की स्थापना करने या किसी विधान परिषद को समाप्त करने का अनुरोध संसद से अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत कर सकती है। अगर अपने विधानमंडल जो है अपने सदस्यों के विशेषाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है या सदन का अपमान कोई व्यक्ति कर रहा है तो उनको दंडित कर सकता है। वह अपने सदस्यों को भी सदन में अनुचित व्यवहार करने पर सदन की सदस्यता से निलंबित या निष्कासित कर सकती है। इसके अलावा राज्य विधानमंडल राज्य की आकस्मिक निधि की स्थापना कर सकती है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ दो उल्लेखनीय है कि राज्य की आकस्मिक निधि राज्य के राज्यपाल के अधीन होती है। यानी जो इमरजेंसी फंड होता है स्टे, स्टेट का वो विधानसभा स्थापित करती है और राज्यपाल की अनुमति से ही इमरजेंसी फंड यानी आकस्मिक निधि से पैसा खर्च किया जा सकता है। ये कुछ परीक्षा में आए हुए सवाल हैं कि एक बटा छः सदस्य राज्यपाल किनको मनोनीत करता है जो साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा और सहकारिता आंदोलन से जुड़े हुए। ये सहकारिता आंदोलन वाली बात राज्यसभा में मनोनयन पर लागू नहीं होती है, लेकिन विधानसभा में जो सदस्य मनोनीत होते हैं उसमें सहकारिता आंदोलन में अनुभव रखने वाले व्यक्तियों को मनोनीत किया जा सकता है। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष आयु होनी चाहिए। विधान परिषद भंग नहीं होती कभी भी। क्यों नहीं भंग होती? क्योंकि एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं और उनकी जगह नए सदस्य ले लेते हैं। विधानमंडल के किस सदन का कार्यकाल? इस सदन का कार्यकाल तो नहीं होता, सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है विधान परिषद के। सभापति और उपसभापति का चुनाव कौन करता है? विधान परिषद के सदस्य स्वयं करते हैं। कोई वे अगर राज्य की संचित निधि पर भारित हो तो कौन कौन से जो वे हैं जो राज्य की संचित निधि पर भारित होते हैं? राज्यपाल का वेतन भत्ते, विधानसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और विधान परिषद के सभापति और उपसभापति के वेतन भत्ते, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते। इसके अलावा ऋण और ब्याज जिनका दायित्व राज्य पर है, किसी न्यायालय या मध्यस्थ के निर्णय, डिग्री या पंचार्ट की तुष्टि के लिए अपेक्षित राशि, कोई अन्य वे जो संविधान द्वारा या राज्य विधानमंडल की विधि द्वारा संचित निधि पर भारित घोषित किया हो। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन और भत्ते राज्य की संचित निधि से दिए जाते हैं, लेकिन उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को जो पेंशन दी जाती है वह केंद्र सरकार की यानी भारत सरकार की संचित निधि से दी जाती है। राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य दल बदल के आधार पर अयोग्य है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? इसका निर्णय विधानसभा का है तो स्पीकर करेगा और विधान परिषद का है तो सभापति करेगा। राज्य विधानमंडल में सदस्यों के स्थानों की रिक्ति के बारे में प्रावधान अनुच्छेद 190 में दिया गया है। कोई व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों के विधानमंडलों का सदस्य चुन लिया जाता है तो क्या करना पड़ेगा? उसे एक राज्य को छोड़कर अन्य राज्य में विधानमंडल का स्थान रिक्त करना पड़ेगा। राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य लगातार बिना अनुमति के बैठकों से अनुपस्थित रहता है तो कितने दिन में सदस्यता समाप्त हो जाती है? साठ दिन में।
राज्य विधानमंडल के सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। एक वर्ष में कम से कम कितने अधिवेशन होने चाहिए? दो अधिवेशन होने चाहिए। कितना अंतराल नहीं होना चाहिए? छः महीने से ज़्यादा का अंतराल नहीं होना चाहिए। तो ये आज हमने देखा विधानमंडल की शक्तियाँ और कार्य। आपका असाइनमेंट भी ये है कि आप विधानमंडल की शक्तियाँ और कार्य लिखकर अपना असाइनमेंट कॉलेज के व्हाट्सएप ग्रुप में भेजेंगे या मेरे व्यक्तिगत नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। कोई समस्या हो तो आप मुझसे व्यक्तिगत रूप से भी संपर्क कर सकते हैं, कॉलेज के व्हाट्सएप ग्रुप में भेज सकते हैं या यूट्यूब के अंदर भी अपलोड कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा। इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपने गौर से सुना, ध्यान से सुना, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।